Super Commando Dhruv की तेज चाल, नागराज के जहरीले नाग, चाचा चौधरी का सुपरफास्ट दिमाग और डोगा की दमदार मार, ये वो सुपर हीरो हैं जो हमारे बचपन की हर किताब, हर पन्ने में जिंदा रहते थे। स्कूल की बोरिंग किताबों से बचकर जब हम इन कॉमिक्स की दुनिया में डूबते थे तो लगता था जैसे खुद हीरो बन गए हैं। लेकिन आज स्मार्टफोन और इंटरनेट के इस दौर में कॉमिक्स का वो जादू कहीं गुम हो गया है। पर जरा ठहरिए, पटना में एक ऐसे आईपीएस अफसर हैं जिनके पास आज भी कॉमिक्स का वो शानदार खजाना मौजूद है। ये अफसर किसी सुपर हीरो से कम नहीं, खासकर तब जब आप सुनेंगे कि उन्होंने अपनी सफलता के पीछे का श्रेय किसे दिया है। पटना के सिविल डिफेंस के पुलिस अधीक्षक सह सहायक निदेशक पंकज कुमार राज कोई आम आईपीएस नहीं है, बल्कि ये वो इंसान हैं जिनके पास मोबाइल और लैपटॉप की दुनिया में एक से बढ़कर एक क्लासिक कॉमिक्स का खजाना है। जी हाँ, कोई 10-20 नहीं बल्कि पूरे 2000 कॉमिक्स। इनमें से कुछ कॉमिक्स तो इतनी पुरानी है कि इन्हें पढ़ते हुए आपको लगेगा कि आप टाइम मशीन में बैठकर अपने बचपन में वापस चले गए हैं। आईपीएस पंकज ने इन कॉमिक्स को बेहद करीने से अलमारी और गोदरेज में सजा रखा है, जैसे कोई बेशकीमती खजाना हो।
मैं जब दूसरी कक्षा में पढ़ता था तब से मैं कॉमिक्स पढ़ रहा हूँ और आज तक वो परंपरा चल रही है। मेरे पास कम से कम अभी दो ढाई हज़ार कॉमिक्स होंगे।
सबसे पुराना कौन
सबसे पुरानी कॉमिक्स करीब चौबीस पच्चीस साल पुरानी होगी मेरे पास।
और सबसे लेटेस्ट में कौन सा है?
अभी Super Commando Dhruv का ही पुरानी कॉमिक्सों में कुछ नयापन ला करके डैजलिंग यूनिवर्स ऑफ ध्रुव करके श्रृंखला निकली है, वो लेटेस्ट है, जो अभी सबसे लेटेस्ट प्रकाशन में भी है।
अब जरा सोचिए कि जब पंकज कुमार छोटे थे तो उनकी जिंदगी में सबसे बड़ा सुपर हीरो कौन था? Super Commando Dhruv. वही ध्रुव जो बिना किसी सुपर पावर के सिर्फ अपने हौसले और दिमाग के दम पर दुश्मनों को पटखनी देता था। पंकज local18 को बताते हैं कि ध्रुव की यही खासियत उन्हें सबसे ज़्यादा पसंद थी।
मेरा सबसे जो चहेता या फेवरेट कहें वो Super Commando Dhruv है। उसके पास कोई बाहरी अलौकिक शक्ति नहीं है, उसके पास जो शक्ति है उसकी अंदरूनी शक्ति है, शारीरिक शक्ति, दिमाग की शक्ति और साथ में उसकी जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, जो महत्वपूर्ण शक्ति है, उसकी दृढ़ निश्चय की करने की क्षमता। वो जो किसी चीज़ को सोचता है तो उसको करता है, और प्लस अनुपयोगी चीज़ को किस तरह उपयोगी बनाना है, उसकी ये भी बहुत बड़ी क्वालिटी है।
अब ये न समझिए कि पंकज कुमार राज सिर्फ कॉमिक्स के ही शौकीन हैं, वो एक बेहद काबिल आईपीएस अफसर हैं और बैडमिंटन में भी चैंपियन हैं। वो all India police badminton tournament में बिहार टीम के कप्तान भी हैं। इसके साथ ही कई जिलों में एसपी के रूप में भी तैनात रहे हैं। उनके इस सफर में कॉमिक्स ने एक साथी की तरह साथ दिया है, साथ ही एक शिक्षक की तरह उन्हें जिंदगी के सबक भी सिखाया है।
निश्चित रूप से इसका बहुत चूँकि जब मैं बचपन से ही कॉमिक्स पढ़ना शुरू किया तो मेरी पढ़ने की क्षमता बढ़ी। मैंने पहले भी बताया था आपको, पढ़ने की क्षमता बढ़ी। हिंदी, मैं हिंदी माध्यम से यूपीएससी क्लियर किया हूँ तो गलतियाँ कम हो मुझसे हिंदी में होती है। सुंदर लिखावट होती है कॉमिक्स, तो मैं कोशिश करता था कि मैं उसी तरह लिखूँ, इसलिए मेरी लिखावट भी सुंदर है। प्लस चीज़ों को समझने की क्षमता, एक दृढ़ निश्चय करना कि इसको करना है, कई अनुपयोगी चीज़ों को उपयोग में ले लाते हुए उसको प्रयोग कर, करते हुए इन सब चीज़ों को मैंने अपनाया और ये जो हुए मुझे आईपीएस बनने में बहुत मदद किया, मुझे सोच को विकसित किया। ये सब चीज़ें हैं। मैं तो कहूँगा कि आज के बच्चे मोबाइल से जितना दूर हो सके उतना अच्छा है। वो अपने भौतिक रूप से ही पाठ्य पुस्तक पढ़ें, मोबाइल में ना के बराबर ही जाएं। अगर मोबाइल में बहुत जाना कोई चीज़ जाननी है तो सिर्फ उसी चीज़ को जान करके उसको बंद करें, अपनी पाठ्य पुस्तक को ही भौतिक रूप में ही पढ़ना शुरू करें। आप उससे अब क्या, मोबाइल में आप घुसते हैं तो आपकी शारीरिक स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ता है, आपकी आंखें खराब होती हैं, लगभग हर बच्चों की आंखें खराब होती हैं, दिमाग में तनाव होता है, नींद अच्छी नहीं आती है, आप ईयरबड्स का उपयोग करते हैं, कान की भी बीमारी हो रही है। तो मोबाइल से बच्चे जितना ज़्यादा दूर रहें उतना अच्छा है, पाठ्य पुस्तक को भौतिक रूप में पढ़ें।
तो ये थी कहानी उस असली हीरो की जिसने बचपन के सुपर हीरो से सीख लेकर आज असली दुनिया में अपनी अलग पहचान बनाई है। पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।